दोस्तों, अगर आप whatsapp को यूज करते हैं तो अभी अभी whatsapp में आप लोग देखेंगे एक नया फीचर आया है। यदि आप यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर तीन आदमी जैसे लोगों का जो है एक सिंबल दिया हुआ है और यहाँ पर इस जो फीचर का नाम है वो है इंट्रोड्यूसिंग कम्युनिटीज। ओके, तो मेरे पास काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे कि ये जो नया फीचर आया है whatsapp में ऐड हुआ है, इसका क्या काम है whatsapp के अंदर और इसका क्या यूज है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये इतना ज़्यादा यूजफुल चीज़ निकाली है ना whatsapp ने, अभी आप इसका काम देखकर चौंक जाएंगे। और आपकी एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम थी दोस्तों whatsapp में, जिससे आपका बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था, ओके, समस्या आती थी, आलस आता था वो काम करने में, वो अब ऐसा नहीं होगा। इस फीचर ने आपका काम आसान कर दिया है और आपको whatsapp को चलाने में एक अलग ही मजा आने वाला है ये फीचर को यूज करने के बाद। ओके, आप प्रो लेवल में whatsapp को यूज करेंगे। अब दोस्तों ऐसा फीचर निकाल दिया है whatsapp ने whatsapp के अंदर। अब दोस्तों क्या है ये फीचर, कैसे कैसे आपको उसको यूज करना है, इसके लिए थोड़ा video को ध्यान से देखना। सभी whatsapp मेंबर को, जितने भी आपके group है, आपके फैमिली मेंबर है, सभी को उस video को शेयर कर देना ताकि वो भी कुछ ना सीख पाए और वो भी whatsapp को इसी तरीके से यूज कर पाए जैसे कि आप लोग अब करेंगे आज से इस video को देखने के बाद। अब चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। दोस्तों बेसिकली whatsapp का ये एक नया फीचर है, इसका काम क्या है देखिए, यहाँ पर लिखा है इंट्रोड्यूसिंग कम्युनिटी, यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है, अंग्रेजी में easily organise your related groups and send announcement. इन्होंने कहा है कि आप बहुत ही आसानी से आप ऑर्गेनाइज कर सकते हो रिलेटेड group को, यानी कि जितने भी आपके पास group है, मान लीजिए कि ये कोई group है, एक टेस्ट group, ये भी मैंने बनाया है आपको एग्जांपल देने के लिए, एक टेस्ट group था, दूसरा टेस्ट group है। सपोज करिए आप कॉलेज जाते हो या कहीं कहीं पर जॉब करते हो तो वहां के group अलग रहते हैं, ओके, आपके दोस्तों के, टीचर टीचर्स के, ओके, क्लास के। अगर आप दोस्तों कहीं पर जॉब करते हैं वहां पर कंपनी के group अलग रहते हैं। अगर ये, जब आप घर आ जाते हो तो आपके फैमिली मेंबर के और गले मोहल्लों वालों के अलग दोस्तों यहाँ पर group रहते हैं और जो आपके दोस्त हैं उनके अलग से रहते हैं। तो उनको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, एक एक करके एक एक करके आप उसकी कम्युनिटी सेट कर देंगे, सभी group को एक जगह रख देंगे उनकी कैटेगरी वाइज, जिसको आप बोलेंगे कम्युनिटी। ओके, मान लीजिए कि एक group, चार group ऐसे हैं आपके whatsapp के अंदर जो आपके कॉलेज से जुड़े हुए हैं, उनका नाम रख देंगे आप कॉलेज। और यदि दोस्तों चार group ऐसे हैं जो कि आप कंपनी में कहीं काम करते हो, वो कंपनी से रिलेटेड है, उनका नाम रख देंगे आप कॉलेज। ओके, और दोस्तों चार group यदि ऐसे जो आपके गली मोहल्ले से जुड़े हुए हैं, उनका नाम रख देंगे आप गली वाला group. ओके, कुछ इस तरीके से मतलब एग्जांपल दे रहा हूं। ओके, तो यहां पर स्टार्ट your community पर क्लिक करेंगे आप, यहां पर कम्युनिटी का नाम आएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जिस कम्युनिटी के group को आप जिस कम्युनिटी में जोड़ना चाहते हैं, अभी समझ में जाएगा सभी, आप थोड़ा भारी सा लग रहा होगा आपको, यार क्या है ये, तो उसका नाम रख देंगे। जैसे कि मैं अभी प्रेजेंट में जॉब करता हूँ, ओके, तो यहाँ पर कम्युनिटी क्या होगी मेरी दोस्तों, जिस ऑर्गेनाइजेशन में मैं काम करता हूँ, मान लीजिए कि मैं आईआईटी रुड़की में काम करता हूँ, ओके, तो मैंने लिख दिया यहाँ पर आईआईटी रुड़की। इसके बाद कम्युनिटी डिस्क्रिप्शन, इसको आप खाली भी छोड़ सकते हो, कुछ लिख भी सकते हो, अदरवाइज आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे आईआईटी रुड़की के नाम से जहां पर मैं जॉब करता हूं, यहां के नाम से एक group बन चुका है।
ओके, एक कम्युनिटी बन चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। ओके दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए क्रिएट न्यू group या फिर ऐड एग्जिस्टिंग group आ रहा है, एक फीचर आ रहा है ये ऊपर की साइड। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐड एग्जिस्टिंग group पर क्लिक करके जितने भी अब आपके आईआईटी से रिलेटेड group है उन सभी को ऐड कर लेंगे। जैसे मेरा टेस्ट वन है, टेस्ट टू है और यहाँ पर हाई वाला है, ये तीन group है मेरे पास, इनको मैंने ऐड कर दिया जो कि मेरे आईआईटी रुड़की की कम्युनिटी में अब सेट रहेंगे। ओके, मैंने इनको यस कर दिया। अब दोस्तों देखिए ये सेट हो चुके हैं, अब ये मेरी एक कम्युनिटी बन चुकी है। इसी तरीके से न्यू कम्युनिटी में जाकर आप यहाँ पर कॉलेज लिख लेंगे, कॉलेज वाले जितने भी group है आपके पास उनको एक जगह ऐड कर लेंगे। इससे फायदा क्या मिलेगा, मान लीजिए कि आपको कोई मैसेज टाइप करना रहता है ना या फॉरवर्ड करना होता है, वो आपको बार बार अलग अलग group में जाकर, जैसे कि मुझे यहाँ पर कुछ लिखना है इस group में, टेस्ट group में यहाँ पर, जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ लिख दिया, ओके, अब इसको मुझे शेयर करना है तो इसको कॉपी करके फिर इस वाले group में पेस्ट करना पड़ेगा आके, तो वो काम खत्म हो जाएगा। आप डायरेक्ट ही अब क्या काम करेंगे, यहाँ पर जो आपने कम्युनिटी बना दी थी उस पर क्लिक कर लेंगे इस तरीके से। ओके, यहाँ पर वो सभी आ, आ चुके हैं, जैसे कि आईआईटी रुड़की के नाम से हमने बनाई थी, और यहाँ पर एक मैसेज टाइप कर देंगे हाई। जैसे ही आप ये हाई लिखेंगे तो अब ये तीनों group में चला जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो आप। ओके दोस्तों, आप देखेंगे जो आपने हाई लिखा ये तीनों सेम group में दोस्तों चला जाएगा। ओके, ये इसका बेनिफिट है। ओके, जितने भी पार्टिसिपेट किए थे इन group के अंदर उन सभी को दोस्तों ये मैसेज चला जाएगा, और इससे दोस्तों आपको टाइम बचेगा, आपका दोस्तों जो अलग-अलग वो कॉपी पेस्ट वाला झंझट था वो बच जाएगा। तो इस तरीके से आप दोस्तों इसको यूज कर सकते हो। इसमें आप नई कम्युनिटी करके अलग-अलग तरह के group भी बना सकते हो। ओके, नए वाले और पुराने group को भी ऐड कर सकते हो। ओके दोस्तों, और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जिस तरीके से ये जो कोई आपने कम्युनिटी बनाई इसको यदि आपने डिलीट करना है तो उस पर सिंपली क्लिक करके सबसे नीचे मिल जाएगा। यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आईआईटी रुड़की के नाम से कम्युनिटी बनाई थी, इसको हमें हटाना है। अब नीचे क्लिक करेंगे, डीएक्टिवेट कम्युनिटी आएगा, इसको डीएक्टिवेट कर देंगे। ओके, तो ये दोबारा से जो कम्युनिटी थी वो डीएक्टिवेट हो जाएगी। तो बाकी जब आप इस फीचर को यूज करेंगे पूरा समझ में आपके तब आ जाएगा, ये अभी भी समझ में नहीं आ रहा होगा। कुल मिला के ये है, आप अलग अलग मैसेज में फॉरवर्ड करते हो मैसेज को, वो नहीं करना पड़ेगा, केवल उन सभी group का एक अलग से group बन जाएगा। ओके, वो सभी group एक जगह ऐड हो जाएंगे और वहां पर यदि कुछ आप टाइप करेंगे वो सभी group में चला जाएगा करेगा। ओके, तो ये दोस्तों सेपरेट आप इस तरीके से भेज सकते हो मैसेज करके। बहुत ही अच्छी ये फैसिलिटी निकाली आप लोगों के लिए। I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी, सीखने को मिला होगा तो video को लाइक करना। तो हिता नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।